Hi friend, this is Mahesh here and welcome back to our channel once again. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग एनालिसिस करेंगे निफ्टी बैंक निफ्टी का for 12 December along with the important levels और क्या प्लान हो सकता है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और ये ऑल बटन जो होता है उसको भी जरूर सिलेक्ट कर लेना। जिन्होंने भी अगर कल का एनालिसिस का वीडियो देखा होगा तो I am damn sure आज आपने प्रॉफिट तो जरूर बनाया होगा, अगर वो चीजें जो मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन की अगर उन चीजों को फॉलो किया होगा। You can check this small video of the 30 second. In this particular video मैंने आप लोगों को कल ही बता दिया था कि एग्जैक्टली जो निफ्टी का रेजिस्टेंस है, अगर मार्केट वहां से रेजिस्टेंस ले लेता है तो you can go short in the market. And exactly pin point analysis था फ्रेंड्स, 18,665 और 647, 665 and 647 is the resistance area. 647 के नीचे हम लोग शॉर्ट करेंगे, मार्केट नीचे जरूर आएगा। एंड एग्जैक्टली यहाँ पे भी आप देख सकते हो नीचे आया, ट्रेंड लाइन से ब्रेक डाउन हो गया और एक बड़ी मूवमेंट आ गई। अभी यहाँ पे मैंने आप लोगों को और एक चीज बताई थी कि जिस समय अगर 18,500 के नीचे 535 कहा था एग्जैक्टली 18,535 के नीचे अगर मार्केट चला जाता है तो आप लोगों को 18,444 और 420 का एरिया जरूर दिखेगा। ये मैंने आपको डेली टाइम फ्रेम पे एक्सप्लेन किया था। And as per the level मैंने ये भी कहा था कि 494 के नीचे आप बेरिश जा सकते हो, 420, 440 के टारगेट आपको जरूर मिलेंगे और जब भी मार्केट यहाँ पे आएगा ऊपर बाउंस बैक जरूर होगा। You can check our Telegram channel also, here it was the resistance area and according to that काफी लोगों ने ट्रेड किया और काफी अच्छे से प्रॉफिट भी बनाया। जब इस लेवल पे आया तो फिर से बाउंस होने के लिए रेडी था। इवन इस एरिया में 18,200 का पुट मैंने सेल किया था 23 रुपीज पे, जो ऑलमोस्ट 12-13 रुपीज के आसपास आके हम लोगों को कवर करने को मिला। काफी लोगों ने अच्छा अच्छा प्रॉफिट भी बनाया and all this things I explained here. आप देख सकते हो ये जो ब्लू लाइन है 18,535, इसके नीचे अगर जाएगा तो ये लेवल जरूर आएगी। Along with the proper explanation and logic I told you all this things, right. काफी अच्छा प्रॉफिट बनाया लोगों ने। ये छोटा सा एनालिसिस का वीडियो भी, इसकी क्लिप्स भी देख लोगे तो आप ये सारी चीजें समझ जाओगे। So you can join our Telegram channel for the live market updates. इसकी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आप लोगों को मिल जाएगी। So let's come to the point. यहाँ पे अगर बैंक निफ्टी को डेली टाइम फ्रेम पे देखते हैं तो आप देख सकते हो बैंक निफ्टी हल्का सा स्लाइड गैप अप हुआ, ऊपर की तरफ जाने की कोशिश की, 43,853 का हाई बनाया और यहां से बैंक निफ्टी फॉल हुआ। एग्जैक्टली आप देख सकते हो 43,375 के आसपास इस हैमर कैंडल के हाई के आसपास आने के बाद फिर से रिजेक्शन आया और बैंक निफ्टी ऊपर की तरफ भाग गया। अब ये जो लेवल्स है ये मैं आपको काफी दिनों से बता रहा हूँ कि इस रेंज में बैंक निफ्टी 6-7 दिन से कंटिन्यू ट्रेड कर रहा है। अगर यहाँ पे गैप अप हुआ, नीचे आए, यहाँ से सपोर्ट बना के फिर से इसी लेवल के आसपास चला गया। सो यू कैन अंडरस्टैंड कि ये जो लेवल्स है ये मैं आपको बताता हूँ कितनी इंपॉर्टेंट होती है और किसे हम लोग कैसे यूज भी कर सकते हैं। प्राइस वाइज आप देखोगे तो देखो, चार्ट वाइज आप देखोगे, कैंडल को कंसिडर करोगे तो नेगेटिव कैंडल का फॉर्मेशन है, बट प्राइस वाइज अभी भी बैंक निफ्टी ऊपर की तरफ है और सस्टेन हो रहा है। So it's a bullish sign, right.
बट फ्रेंड्स आप निफ्टी को देखोगे तो निफ्टी में एक निगेटिव कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। And I explain yesterday also कि अगर यहाँ देखो ये अप ट्रेंड था, ये डाउन ट्रेंड था, अप ट्रेंड था और फिर से यहाँ पे बाउंस बैक होगा एंड आई वाज कंसिडरिंग कि ऊपर की तरफ जा सकता है। बट आज जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है ना वो थोड़ा सा कंसर्न है। इतनी बड़ी कैंडल बनी हुई है और वो ऊपर गैप अप ओपन होने के बाद नीचे की तरफ आई। अगर यहाँ पे साइडवेज ओपन होके फिर नीचे आके ये अच्छा बाउंस बैक करता तो फिर बहुत अच्छी बात होती। इवन यहाँ से मार्केट फॉल होने के बाद ये 535 के ऊपर क्लोजिंग देता तो थोड़ा सा पॉजिटिविटी हम लोगों को दिखती। तो क्या होता है ना, जनरली मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूँ प्राइस सेक्शन के, अगर यहाँ पे मार्केट फिर से फ्लैट ओपन हुआ तो ये हल्का सा पॉजिटिव हो सकता है और कोई भी एक अपॉर्चुनिटी ऊपर की तरफ सेल करने को मिलती है तो सेलर्स अगेन यहाँ पे सेल कर देते हैं और मार्केट को नीचे की तरफ ड्रैग करते हैं। That is the first point. Second point कि साइडवेज ओपन होगा और नीचे की तरफ फिर से कंटिन्यू अपनी बेरिश कैंडल बनाना स्टार्ट करता है and you can see the candle like this, ऐसे कैंडल भी यहाँ पे कंटिन्यू हो सकती है। अब यहाँ पे कोई तो भी एक पॉइंट चाहिए, 535 के ऊपर जब तक क्लोजिंग नहीं करता तब तक ये हल्का भी पॉजिटिव नहीं होने वाला। इवन ये जो हाई है निफ्टी का आज का, इसके ऊपर हम लोगों को क्लोजिंग चाहिए। जब तक निफ्टी इस हाई के ऊपर और ये 698 के ऊपर क्लोजिंग नहीं करता है तब तक निफ्टी पॉजिटिव नहीं होने वाला। अब यहाँ पे हम लोगों को कोई भी एक अपॉर्चुनिटी जो ऊपर के साइड में सेलिंग को मिलेगी तो उसे कैश करने की कोशिश करना पड़ेगा। And again I am telling you, अगर ये लो ब्रेक होता है तो आपका नीचे के तरफ टारगेट जो होता है 18,133 और 174 का आ सकता है। बट इसके पहले एक इंपॉर्टेंट लेवल बीच में आएगी, so you can consider that level also and it is nothing but 18,297। 18,297 ये आपका पहला टारगेट होना चाहिए। जिस भी दिन इस लो को ब्रेक करेगा क्विकली ये 297 के लेवल को टच करने की कोशिश जरूर करेगा। So this is all about कि निफ्टी किस तरीके से ट्रेड कर सकता है। अब जो प्लान है वो हम लोगों को लेवल के ऊपर देखना पड़ेगा कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल आ रहे हैं। फ्रेंड्स, अभी निफ्टी के चार्ट को देखते हैं। यहाँ पे कहीं भी, भी ओपनिंग हुई तो ऊपर के साइड में सेलिंग की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। तो 18,604 एंड 18,570 एक ऐसा एरिया रहेगा कि जहाँ पे फिर से सेलर्स आ सकते हैं। अगर यहाँ पे छोटी-मोटी अपॉर्चुनिटी मिलती है तो हम लोग उसे जरूर कैश करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मार्केट नीचे आएगा तो क्विकली नीचे आएगा फिर से 18,464 के ऊपर। यहाँ पे छोटा सा एसएल रहेगा तो रिस्क आपकी छोटी रहेगी, टारगेट आपका थोड़ा सा बड़ा रहेगा। इन दैट केस अगर नीचे की तरफ आता है तो यह सपोर्ट पे सपोर्ट बनाने के बाद भी मैं जो अपनी पोजीशन है वो इतने जल्दी नहीं बनाऊँगा जब तक मुझे कंफर्मेशन नहीं मिलता। और ये जो मेरी क्वांटिटी है वो ऑलमोस्ट हाफ क्वांटिटी रहेगी।
हालाँकि मैं थोड़ा सा बुलिश साइड का यहाँ पे ट्रेड करने के लिए अवॉइड ही करूँगा, क्योंकि ऐसे समय पे जनरली मार्केट यहाँ से ड्रॉप हो जाता है और 18,429 ये जो लो है 18,410 के नीचे फिर से मार्केट में काफी फ्रेश नए सेलर्स आ जाएँगे जो मार्केट को ड्रैग करेंगे 18,345 और 292 के तरफ। So these are the clear levels in the market. 18,292 और 345 इंट्राडे का सपोर्ट रहेगा। इसके नीचे अगर क्लोज करता है तो मार्केट फिर से फर्दर बियरिश हो जाएगा। एंड इस सपोर्ट पे सपोर्ट आने के बाद भी जब तक एक प्रॉपर प्राइस एक्शन नहीं बनती है तो हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे। तो Telegram से जुड़ जाएगा, मैं वहाँ पे अपडेट करते रहूँगा आप लोगों को अगर मैं कोई पोजीशन बनाऊँगा इस जगह पे, क्योंकि यहाँ पे टाइम लगेगा ट्रेड करने के लिए, राइट। ऊपर के साइड में कोई भी अपसाइड आप लोगों को रिजेक्शन मिलती है तो you can sell, you can get the target. अगर इसके ऊपर क्लोज करता है तो आपको फर्दर ऊपर के लेवल्स भी मार्केट में ओपन हो सकते हैं। एंड इसके ऊपर जो लेवल है 728 की है, जो थोड़ा सा अभी मुश्किल लग रही है, लेकिन अगर बड़ा मूवमेंट होना है और मार्केट को ऊपर ही जाना है, बैंक निफ्टी काफी ऊपर बढ़ता है, तो शायद ये 728 के लेवल भी आ जाए। बैंक निफ्टी के चार्ट को देखते हैं तो 43,740 और नीचे की तरफ 43,465, ये दो इंपॉर्टेंट लेवल्स मार्केट में रहेंगे। इसके बीच में मैं कोई भी ट्रेड नहीं करूँगा। यहाँ ऊपर में एक लेवल और नीचे में एक लेवल आपको जरूर बनानी पड़ेगी। अगर यहाँ पे कोई प्राइस एक्शन बनता है तो जरूर बैंक निफ्टी अगर पॉजिटिव रहता है तो 43,975 और 44,080, मतलब यहाँ पे आपका 44,000 का टारगेट डन होने के लिए रेडी है बैंक निफ्टी में। कोई भी बुलिश ट्रेड अगर मिलता है तो बैंक निफ्टी में करोगे तो ज्यादा बेहतर होगा। यहाँ से further follow that is a different part, but एक मूवमेंट आप लोग यहाँ पे कैप्चर कर सकते हो। अगर निफ्टी पॉजिटिव रहे तो उससे अच्छा बैंक निफ्टी को ट्रेड करोगे तो ज्यादा बेहतर होगा। या फिर बैंक निफ्टी टारगेट डन करे और निफ्टी साइडवेज रहे, बैंक निफ्टी भी फॉल होना स्टार्ट हो जाए और निफ्टी फर्दर फॉल हो सकता है, तो at that time you can catch that particular opportunity for the selling in the Nifty. इसके नीचे जो इंपॉर्टेंट लेवल आ रही है 43,238 और 136, ये भी लेवल आप मार्क करके रख। अगर कोई भी अपॉर्चुनिटी आपको 465 के नीचे सेलिंग के लिए मिल जाती है तो आपके जो टारगेट होंगे 238 और 136 के रहेंगे। These are the all levels in the Nifty and Bank Nifty. Friends, if you want to learn the day trading from us, so you can download our application. The link is given in the description box, as well as यहाँ पे कंटेंट वगैरह सब आप वो चीजें देख सकते हो। But the important thing is you will get the discount coupon today, तो आप वो जाके जरूर चेक कर लीजिएगा। And friends, this is all about how we can trade the Nifty Bank Nifty along with the levels. So friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।